Hi everyone, happy Sunday. साल का पहला संडे है तो चलो साथ में थोड़ी सी खुद की केयर करते हैं, खुद को पैम्पर्ड करते हैं। ऑयलिंग के बाद मैं हेड मसाज लूँगी, फिर फेस मास्किंग, सिंपल सी Nailcare, hand care routine follow करेंगे और जो भी स्टेप्स होंगे सारे मैं आपके साथ डिटेल में शेयर करती जाऊँगी। कोई एक्सपेंसिव प्रोडक्ट नहीं है, सभी बहुत अफोर्डेबल हैं, तो बहुत ही रिलैक्सिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी, सो कीप वॉचिंग। तो चलो पहले हम स्टार्ट करते हैं हेयर ऑयलिंग से। By the way, if you guys follow me on Instagram, तो मैंने बताया था कि अनलकीली वो जो एक रोज़मेरी वाटर चैलेंज आया था, मैंने भी वो कर लिया। मेरे बाल उसके बाद तबाह हो गए थे। मुझे कभी इतना Hairfall नहीं हुआ जितना मुझे उसके बाद हुआ था। मेरे स्कैल्प इतने ड्राई, इतने इची थे, कोई चीज़ मुझे सूट नहीं कर रही थी। And that time I got a hair oil, तो मैंने सोचा चलो इसको भी ट्राई करके देखते हैं, क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट्स मुझे बहुत सही लगे थे। इसके अंदर मेथी दाना, कलौंजी, कोकोनट ऑयल, वो सारे इंग्रेडिएंट्स थे जो कि हेयर ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। And I swear this is the only product जो मेरे बालों पे सूट किया है और अब मुझे चार महीने हो गए इसको यूज़ करते हुए, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। अच्छा, यहाँ पर ऑयलिंग के लिए मैंने अपने बालों को पार्टीशन में कर लिया है ताकि मैं एक साइड पर पहले अच्छे से अप्लाई करूँ, फिर दूसरी साइड पर। पहले मैं थोड़ा सा ऑयल लेकर अपने रूट्स में अप्लाई करूँगी, उसे अच्छे से अब्जॉर्ब होने दूँगी, फिर उसके बाद लेंथ पर अप्लाई करूँगी। तो ये भी आप लोगों के लिए टिप है, जब भी ऑयलिंग करो ज़रूरी नहीं है कि भर भर के ऑयल लगाना है कि हर तरफ से गिर रहा हो फिर ही आपके बालों को नरिशमेंट मिलेगी। थोड़ा सा ऑयल लो, पहले रूट्स में अप्लाई करो, अच्छे से अब्जॉर्ब होने दो, फिर उसके बाद लेंथ पर अप्लाई करो। यहाँ पर आपको देख के लग नहीं रहा होगा कि मैंने ऑयल अप्लाई किया हुआ है, बस एक हल्की सी शाइन और सॉफ्टनेस है। आपने भी ऐसे ही करना है, एक सही टेक्निक के साथ ऑयल अप्लाई करना है। उसके बाद मैं फाइव मिनट्स के लिए मसाज करूँगी Scalp Massager के साथ। ये टूल मेरे लिए बहुत अच्छे से काम किया है, मुझे इसके बाद वाकई में बालों में बहुत डिफरेंस नज़र आया है। ये ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। जो मेरे इतने इची स्कैल्प थे ना, उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। इसके जो ब्रिसल्स हैं वो भी सिलिकॉन के हैं, तो काफ़ी जेंटल रहता है। आप इसको शैम्पू के बाद, ऑयलिंग के बाद या फिर ऐसे ही ड्राई बालों पर भी यूज़ कर सकते हो। ये स्ट्रेस को भी रिड्यूस करने के लिए बहुत सही है। तो बस ये छोटी-छोटी सी टिप्स होती हैं, उसको फॉलो करके आप अपने बालों को और भी ज़्यादा हेल्दी और मैनेजेबल कर सकते हो। अभी ना मैंने अपने बालों पर केमिकल लगाना थोड़ा कम कर दिया है। अभी मैं एक सल्फेट फ्री शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, ये है अरूब ऑर्गेनिक्स का। आपको इसके अलावा कोई और मिले, जो भी आपको अच्छा शैम्पू लगता हो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। पर जितने शैम्पू मैंने आज तक यूज़ किए हैं, मैंने कभी किसी के अंदर इतने जेंटल इंग्रेडिएंट्स नहीं देखे। ये इतना ज़्यादा बालों को सॉफ्ट करता है, बाल बिल्कुल भी फ्रिजी नहीं लगते इसके बाद। तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा है। डेफिनेटली मैं इसके बाद किसी और शैम्पू पे तो स्विच नहीं करने वाली।
इसको दो से तीन घंटे के लिए लगा रहने दूंगी। मैंने यहाँ पर बालों को वॉश कर लिया है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ Hair Serum, क्योंकि मैं केमिकल्स नहीं लगा रही तो ये भी मेरा होममेड सीरम है जो कि बालों की फ्रिज को कंट्रोल करता है, बालों को डीटैंगल करता है और बहुत ही अच्छी सी शाइन प्रोवाइड करता है। तो कुछ इस तरह का दिखता है। ये ना मैंने इस वीडियो में शेयर की थी रेमेडी, आप इसको फॉलो कर लेना। ये मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इसको ज़रूर चेक कर लेना। तो आप इसको बनाकर वन मंथ के लिए फ्रिज में रख सकते हो। रूट्स में भी अप्लाई करो, बिल्कुल भी ऐसे चिप चिप नहीं लगेगा। एंड टरा, यहाँ पर मेरे बाल नेचुरली ड्राई हो चुके थे, मैंने कोई हीटिंग टूल यूज़ नहीं किया। एंड सी के बाल कितने ज़्यादा सॉफ्ट सिल्की लग रहे हैं। एंड द बेस्ट थिंग कि फ्रिज तो बिल्कुल भी नहीं है। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि मैं कौन सी रूटीन फॉलो करती हूँ, क्या प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ। तो ये कुछ सिंपल सी रूटीन थी, कुछ प्रोडक्ट्स हैं, कुछ टिप्स के साथ। अगर आप भी ये रूटीन फॉलो करोगे तो विद इन टू मंथ्स आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। हफ्ते में दो दफ़ा ऑयलिंग तो लाजमी करें और उसके बाद आपको वाकई में अपना Hairfall रिड्यूस होता हुआ नज़र आएगा, आपकी हेयर ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। अब बारी है फेस मास्किंग की। मैं अपनी स्किन के ऊपर हमेशा नेचुरल इंग्रेडिएंट्स लगाना प्रेफर करती हूँ। आज मैं यूज़ करूँगी ये ग्लोइंग अर्जेंट facial. इसके अंदर भी सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जैसे कि सैंडलवुड पाउडर, ग्राम फ्लोर। तो आप अपने फेस पर, बॉडी पर कहीं पे भी इसको यूज़ कर सकते हो। अगर इसको कॉन्टीन्यूसली यूज़ करोगे तो जितने भी डार्क स्पॉट और डिस्कलरेशन है उसमें आपको काफ़ी चेंज मिलेगा। ऑलमोस्ट मैं सारा ही इसको ख़त्म कर चुकी हूँ। इवन अगर आपका कोई इवेंट वगैरह आ रहा है और इसको एक दफ़ा भी आप यूज़ करो ना तो आपको एक इंस्टेंट Skin brightening मिलती है। मुझे इसकी ये चीज़ बेस्ट लगती है। तो ऑर्गेनिक है तो आप इसको फेस पर, हैंड्स पर, फीट पर कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया, एक अच्छी सी लेयर। इसको मैं 15 मिनट्स के लिए ड्राई होने दूंगी। फिर इसके बाद मैं अपनी स्किन को करूँगी मॉइस्चराइज़। आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ ये प्राइमरी स्किन का मॉइस्चराइज़र। आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो आप कर सकते हो। मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया है क्योंकि इसके अंदर इतने हाइड्रेटिंग इंग्रेडिएंट्स हैं, इतनी वो इंटेंस मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा, अभी मैंने अपने फेस को, हैंड्स को अच्छे से वॉश कर लिया था और मैं इसको मॉइस्चराइज़ कर रही थी। और see look at the instant glow, जो इतनी स्किन ब्राइट हुई है, मुझे इतनी ज़्यादा स्किन हाइड्रेशन मिली है। I absolutely love this mask and this moisturiser. साथ में आप अपनी Nailcare rountine भी फॉलो कर सकते हो। बस सिंपली नेल को कट करके कोई भी अच्छी सी नेल पेंट लगा लो। मैंने यहाँ पर मेडोरा का 447 शेड लगाया था, बहुत ही प्यारा डीप डार्क रेड कलर का शेड है। अब मैं रिमूव करूँगी अपने सारे क्यूटिकल्स। इस तरह का आपको Cuticle Remover मिल जाता है, एक साइड पे इसके शेपर है और एक साइड पे Cuticle Remover. इसके बाद ना नेल्स और भी ज़्यादा नीट लगते हैं। और अगर आप चाहो तो पहले वैसलीन एक मिनट के लिए अप्लाई कर लो ताकि अच्छे से क्यूटिकल्स रिमूव हो जाएं। तो बस ये थी सिंपल सी मेरी nail and hand care routine.
मैंने सोचा चलो थोड़ा सा भी ब्लैक हेड्स पे भी काम कर लेते हैं। तो मैं यूज़ करूँगी ये रिवाज का पील ऑफ मास्क। आपके पास जो भी मास्क अवेलेबल हो या फिर नो स्ट्रिप्स हो, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। मैं इसको ऑलमोस्ट सारा ख़त्म कर चुकी हूँ। मैं इतनी मुश्किल से इसको स्क्वीज़ करके निकाल रही थी। बस मुझे दिखाना था कि इस तरह की इसकी स्टिकी सी कंसिस्टेंसी है। एक इसकी थिन लेयर अप्लाई करो, जैसे ही ड्राई हो इसको पील ऑफ कर दो और वो एरिया काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। यहाँ पे I was just having the best time, मैं इतना रिलैक्स फील कर रही थी। बाल ड्राई हो चुके थे तो बस मैं उसको ब्रेड बना रही थी। आप भी कभी बालों को खुला नहीं छोड़ो, बाल बहुत ही ज़्यादा फ्रीजी हो जाते हैं और इस तरह की कोई Silk Scrunchie टाई कर लो। इसके बाद मैंने अपनी Night Cream अप्लाई की। You know winters में स्किन बहुत ही ज़्यादा डल ड्राई हो जाती है, तो उसके एक मॉइस्चर के लिए, स्किन को ग्लोइंग हेल्दी रखने के लिए night cream is very important. अगर आप कोई सीरम यूज़ नहीं कर रहे तो। अच्छा, ये Night Cream मेरे लिए तो बहुत ही अच्छे से काम की है। मेरी स्किन के ऊपर चार से पाँच कोई डार्क स्पॉट थे, मैंने इसको ऑलमोस्ट सारा ख़त्म कर लिया है कि मुझे इतनी अच्छी लगी थी और स्किन के अंदर बहुत विजिबल डिफरेंस है। मुझे अगर प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो ही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और मुझे बहुत रिलैक्स फील हो रहा था यहाँ पर। अपने लिए ज़रूर टाइम निकाला करें, थोड़ा सा टाइम निकालो, आप बहुत रिलैक्स फील करोगे। मुझे हार्डली कोई वन और वन एंड हाफ आवर लगा होगा। इसके बाद बस मैं बुक पढ़ रही थी, साथ में कुछ स्नैक्स एंजॉय कर रही थी। And I hope you guys enjoyed the video. Video अच्छी लगी हो तो please hit the like button and subscribe my channel और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको ज़रूर शेयर करना। ये मेरा Instagram हैंडल है, यहाँ पर भी मैं प्रोडक्ट रिव्यूज़ करती हूँ और बहुत सारी टिप्स वगैरह यहाँ पर भी मैं शेयर करती रहती हूँ। Link is in description box, उसको भी चेक कर लेना। बाय।